हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपको ये वाला script error बार बार आपकी स्क्रीन के ऊपर पॉप अप हो रहा है या अगर आप कोई प्रोग्राम ओपन करते हैं उसके अंदर ये मैसेज आ जाता है, आपको ये एरर नज़र आ रहा है, तो आप इस नोटिफिकेशन को किस तरह से बंद कर सकते हैं कि आपको ये नोटिफिकेशन बार बार ना आए और ना आपके काम को डिस्टर्ब करे। तो उसके लिए एक आसान सा तरीका है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, स्टार्ट के ऊपर क्लिक करके आप इंटरनेट एक्सप्लोरर के अंदर जाएंगे। इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करने के बाद आपने जाना है इसकी सेटिंग्स के अंदर। यहाँ पर टॉप राइट कॉर्नर के ऊपर यहाँ पर इसकी सेटिंग्स है। सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करने के बाद आप इंटरनेट ऑप्शंस में जाएंगे। इंटरनेट ऑप्शंस में आपके पास एक ये टैब ओपन हो जाएगा, इसमें बहुत सारे टैब्स हैं। यहाँ पर आप जाएंगे एडवांस सेटिंग्स के अंदर और अपने इस टैब को स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर ब्राउजिंग में जाएंगे। ब्राउजिंग में जाने के बाद आपने एक ऑप्शन जो सी है display a notification of every script error, इसको अनचेक कर देना। उसके बाद आपने सेटिंग्स को अप्लाई करना है, ओके करना है और इसको क्लोज कर देना है। उसके बाद क्या करना है कि आपने अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है ताकि ये सेटिंग्स अप्लाई हो जाए। उसके बाद आप देखेंगे आपको कभी भी ये वाला इस तरह का कोई भी स्क्रिप्ट का एरर आपकी स्क्रीन पर कभी पॉपअप नहीं होगा। आप चाहे कोई प्रोग्राम ओपन करें, अगर आपको प्रोग्राम ओपन करते हुए कोई इस तरह का पॉपअप का मैसेज आता था वो भी बंद हो जाएगा, या फिर ड्यूरिंग किसी और ऑपरेशन के दौरान अगर आपको कोई ये पॉपअप का मैसेज आता था तो वो भी बंद हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इसी तरह की मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के।